Hello everyone, welcome back to shape up your life. आज की वीडियो स्पेशली उन व्यूअर्स के लिए है जिन्होंने अभी अभी कुकिंग करना स्टार्ट किया है या फिर कुछ टाइम से वो कुकिंग कर तो रहे हैं लेकिन प्रॉपर पता नहीं होने की वजह से उन्हें अपनी कुकिंग में कुछ कमी लगती है। तो क्या चीज़ें कैसे करनी है ताकि जो भी वो बनाएं उसे परफेक्शन के साथ बना पाएँ। तो चलिए देखते हैं ये टिप्स आपके कितने काम आ सकते हैं। So first step is how to make perfect मूली परांठा। मूली परांठा बनाने के लिए सबका तरीका अलग अलग होता है। कुछ लोग इसको डबल रोटी में बनाते हैं, यानी कि उसकी फिलिंग जो करते हैं दो रोटियां बनाने के बाद उसको आपस में ज्वाइन कर देते हैं और उस तरह से बनाते हैं। लेकिन सिंगल रोटी में बनाया गया परांठा बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में, लेकिन अगर उसकी फिलिंग इस तरह से निकल जाती है तो ये बहुत ही इरिटेटिंग होता है, क्योंकि बार बार फिलिंग निकल जाने की वजह से वो हर जगह चिपकती है, जिससे कि परांठे का टेस्ट भी ख़राब होता है और साथ ही टाइम भी ज़्यादा कंज्यूम होता है। तो चलिए देखते हैं कि इसे किस तरह बनाएं कि सारे परांठे परफेक्टली बने। मूली का परांठा बनाने के लिए जिस तरह से आप मूली को पील करते हैं और उसे क्रश करते हैं सेम वैसे ही करना है, उसमें कुछ भी अलग मेथड नहीं है। लेकिन क्रश करने के बाद आपको एक सूती कपड़ा लेना है, पतला कपड़ा जैसे मलमल का कपड़ा भी कहते हैं हम, उसमें आपको इसका सारा पानी निचोड़ के निकालना है। जिस तरह से मैंने कोफ्ते बनाना भी बताया था, सेम ऐसे मैंने लौकी को भी क्रश करके उसका पानी इसी तरह से निकाला था। क्योंकि ये चीज़ें बहुत ज़्यादा जूसी होती हैं तो बहुत पानी छोड़ती हैं जब हम इनके पकौड़े बनाते हैं या फिर परांठे बनाते हैं। तो मेक श्योर कि आपने पूरा पानी निकाल दिया है और जो पानी इसमें से बच जाता है उसे फेंकना नहीं है। इस मूली के पानी से आप आटा गूंद सकते हैं। उसके बाद जो भी मसाले आप डालते हैं, जैसे मैंने प्याज डाला है बारीक कटा हुआ, अदरक डाला है, साथ ही अजवाइन डाली है, हरा धनिया डाला है, लाल मिर्च डाली है और साथ ही गरम मसाला डाला है। लेकिन मैंने सॉल्ट इसमें नहीं डाला है अभी। मेरे कहने का मतलब है जो भी मसाले आप डालते हैं वैसे ही डालने हैं, सॉल्ट को छोड़ के। सॉल्ट अभी हम नहीं डालेंगे। तो यही एक ट्रिक है कि कब हमने सॉल्ट ऐड करना है ताकि हमारे मूली के परांठे बहुत ही परफेक्टली बने। तो आटे का जितना बड़ा बॉल हम चपाती बनाने के लिए लेते हैं उससे थोड़ा सा बड़ा हम लेंगे परांठा बनाने के लिए और उसे रोल करेंगे। उसके बाद मूली की जो फिलिंग हमने रेडी करके रखी है उसमें से एक परांठे के लिए फिलिंग हम एक कटोरी में अलग से निकालेंगे और उसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा सॉल्ट। तो इस टाइम पे हमने सॉल्ट ऐड करना है। अगर हम सॉल्ट पहले ऐड कर देते हैं सारी फिलिंग में तो परांठे बनाते बनाते मूली अपना पानी छोड़ देती है, जिसकी वजह से सारे परांठे खराब हो जाते हैं। इस तरह से अगर हम साथ ही साथ सॉल्ट ऐड करेंगे तो जब तक मूली और सॉल्ट अपना काम करेंगे तब तक हमारा परांठा रेडी हो चुका होगा। तो अभी आप देखेंगे कि परांठा कितने आराम से रेडी हो जाएगा बिना किसी दिक्कत के। तो नॉर्मल जैसे फिलिंग हम करते हैं किसी भी परांठे के लिए तो ऐसे ही फिलिंग करनी है, बहुत ज़्यादा प्रेस करने की इसको ज़रूरत नहीं है। हल्का हल्का रोल करेंगे और इसमें सूखा आटा लगाएंगे और जैसे चपाती रोल होती है बिल्कुल वैसे ही मूली का परांठा रोल होता हुआ चला जाएगा चिपके बिना। अगर आपको लगता है कि इस तरह परांठे बनाने से ज़्यादा टाइम कंज्यूम होता है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि बहुत ही जल्दी और बहुत ही ईजिली परांठे बन जाते हैं। तवे के ऊपर डालने से पहले थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे ब्रश से, उसके बाद परांठा उसके ऊपर डालेंगे और जैसे जैसे वो पकता जाएगा उसे पलटते जाएंगे और ब्रश की सहायता से इस पर ऑयल लगाएंगे और आपका परांठा रेडी हो जाएगा।
Swimming in your sky, never.
Second tip is how to boil white chana. चने बॉयल करना कोई मुश्किल काम नहीं है, लेकिन जब हम रेस्टोरेंट में चने खाते हैं तो उसका कलर थोड़ा डिफरेंट होता है। तो वो कलर किस तरह से आता है, चलिए वो देखते हैं। वाइट चना को बॉयल करते वक्त उसमें सॉल्ट तो ऐड करना ही है, साथ ही में एक काम हमें ऐसा करना है जिससे कि चने में बहुत अच्छा कलर आएगा। तो पहला काम तो हम ये कर सकते हैं कि चाय पत्ती को किसी मलमल के कपड़े में बाँध देंगे और जब हम चने बॉईल करेंगे तो उसमें उसको डाल देंगे। या फिर आंवला को अगर आप सुखा कर रखते हैं तो उसको आप उसमें डाल देंगे। आंवला एक बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है, तो उसको अगर आप चूज़ करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। तो मैंने आंवला डाला है, इसलिए मैं चाय पत्ती नहीं डाल रही हूँ। लेकिन इन दोनों ही चीज़ों से कलर बहुत अच्छा आता है। तो चने बॉयल हो चुके हैं। हाई फ्लेम पे विसल आने तक इनको पकाना है, उसके बाद फ्लेम लो कर देना है। 20 मिनट के बाद फिर आपने फ्लेम ऑफ कर देना है। तो बहुत ही अच्छे चने बॉयल हो जाते हैं इतने टाइम में। लेकिन बॉयल करने से पहले कम से कम छः घंटे इनको पानी में सोक करके ज़रूर रखें। अगर चाय की पोटली आपने डाली है तो बॉयल होने के बाद वो आपने निकाल लेनी है, लेकिन अगर आपने आंवला डाला है तो उसको एज it is ही उसमें मैश कर सकते हैं, उसको निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है। तड़का आप जैसे लगाते हैं वैसे लगा सकते हैं, बहुत सारे मसाले डाल के, तभी तो बनेगा मसाला चना। Next tip is how to make perfect chapati. कि चपाती बहुत ही अच्छी बने उसके लिए आपका डो बहुत अच्छा रेडी होना चाहिए। उसके लिए प्लेटफॉर्म पे पहले एक कपड़ा बिछा लें ताकि आपका जो बर्तन है वो हिले नहीं डो रेडी करते वक्त। तो आप आटा डालेंगे परात में और उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। बहुत ज़्यादा पानी आपने एक साथ नहीं ऐड करना है, अदरवाइज़ आटा बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा और चपाती बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। चपाती बहुत ही अच्छी बने उसके लिए हमें बहुत ही सॉफ्ट डो रेडी करना है। तो उसके लिए थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और सारा आटा इकट्ठा करते जाएंगे। जब परात में बिल्कुल भी सूखा आटा नहीं रहेगा और पूरा आटा एक साथ बाइंड हो जाएगा तब हम इसे गूंदना शुरू करेंगे। इसके लिए हमें थोड़ा ज़ोर लगाना पड़ेगा, थोड़ा थोड़ा पानी भी साथ में ले सकते हैं। अपने हाथ गीले करते हुए इसको अच्छे से गूंथें। इसे गूंदने के लिए आपको 10 से 15 मिनट लगाने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट 4 या 5 मिनट ही आप इसे गूंदेंगे तो बहुत ही अच्छा आटा रेडी हो जाएगा। लेकिन आपको इसको रेस्टिंग टाइम भी देना पड़ेगा। 4 या 5 मिनट गूंद लेने के बाद इसको कवर करके आप साइड रख दें एटलीस्ट 10 मिनट के लिए। और अब 10 मिनट हो चुके हैं और 10 मिनट के बाद आप देखेंगे कि पहले के आटे गूंदने में और अभी गूंदने में कितना डिफरेंस आ गया हुआ है। आटा बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। इस आटे से बनाई हुई चपातियाँ आपकी बहुत अच्छी बनेंगी। हर एक चपाती आपको फूलती हुई नजर आएगी। अगर आपके पास टाइम है तो 10 से 15 मिनट आप इसको और रेस्ट दे सकते हैं, नहीं तो इमीडिएटली भी चपातियाँ बनाना शुरू कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तवा चढ़ा लेते हैं, गर्म करते हैं तवे को और उसके बाद चपाती बेलना शुरू करते हैं। आटे का बॉल आप कितना लेंगे वो डिपेंड करता है कि आप किस तरह की चपाती खाते हैं, बहुत छोटी खाते हैं या बड़ी खाते हैं। तो नॉर्मल जैसे भी आप खाते हैं वैसा ही बॉल आप अपने लिए ले सकते हैं और उसके बाद उसे रोल करेंगे हम। अगर आप फर्स्ट टाइम चपाती बना रहे हैं तो हो सकता है कि आपकी शेप रोल ना आए, डिफरेंट डिफरेंट शेप्स आपको देखने को मिलेंगी, लेकिन कोई बात नहीं।
Practice makes a man perfect, तो आप प्रैक्टिस करते रहेंगे डेली। यही काम जो आज आपको बहुत मुश्किल लगता है बहुत ही ईजी लगने लगेगा और आप भी बहुत गोल और बहुत अच्छी चपाती बनाना शुरू कर देंगे। तवा गर्म हो जाए तो चपाती को उस पर डालेंगे और हल्का वाइट होने लगे एक साइड से तो उसे पलट देंगे और दूसरी साइड पर जब हल्के ब्राउन डॉट्स आने लगे तो ये टाइम होता है सीधा फ्लेम के ऊपर लेके जाने का। तो सीधा फ्लेम पे रखेंगे हम चपाती को और देखते ही देखते आपकी चपाती फूलने लगेगी। दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेने के बाद उसे उतार लेंगे।
High or this high, you feel like kryptonite. Sparks fly like dynamite, reflecting in your light, beaming bright. You know I'm so much stronger when you're
Next step is how to make perfect puri. Perfect और क्रिस्पी पूरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है दो कप गेहूं का आटा और साथ ही लिया हाफ अ कप ऑफ सूजी, वन टेबल स्पून डाल इसमें अजवाइन, वन टेबल स्पून सॉल्ट और वन टेबल स्पून ही रिफाइंड ऑयल। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से हम बाइंड कर लेंगे और उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी वन फोर्थ कप के अराउंड मिल्क। थोड़ा सा दूध ऐड कर देने से पूरियाँ और भी अच्छी बनती हैं। और अब थोड़ा थोड़ा पानी लेके हम इसको गूंदना शुरू करेंगे। पूरी के लिए जो डो हम रेडी करते हैं वो थोड़ा हार्ड होता है, यानी कि बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं, लेकिन चपाती के लिए जो हम डो रेडी करते हैं उससे थोड़ा सा हार्ड डो रेडी होता है।
touching me, a power I can't handle, but I know I need one look and I surrender. You're why my heart beats.
सात से आठ मिनट तक पूरा ज़ोर लगा के आप इस आटे को गूंधें और उसके बाद दस मिनट के लिए इसको रेस्ट करने के लिए रख दें। और उसके बाद जब आप निकालेंगे तो आटा काफ़ी अच्छा हो चुका होगा। तो पूरियाँ बनाने से कम से कम एक घंटा पहले आप आटा रेडी करके रख लें।
From day one till forever, you'll be saving me. You'll be, you'll be saving me.
पूरियाँ बेलने से पहले जिस भी बर्तन में आपने पूरियाँ फ्राई करनी है उसमें तेल डाल के रख दें ताकि तेल गर्म हो जाए अच्छे से और पूरियाँ बेलना शुरू करें। आप चाहें तो साथ साथ पूरी बेल के तल सकते हैं या फिर काफ़ी सारी पूरियाँ बना के भी साइड रख सकते हैं। छोटा सा बॉल लिया है मैंने, उसमें थोड़ा सा ऑयल लगाया है और उसके बाद उसको बेलना शुरू करेंगे। चारों तरफ से आपकी पूरी बिल्कुल इक्वल होनी चाहिए, कहीं से मोटी और कहीं से पतली नहीं होनी चाहिए। पूरी का साइज़ आप अपनी मर्जी से रख सकते हैं। पूरी फ्राई करने के लिए तेल अच्छे से गर्म हो गया है या नहीं उसे चेक करने के लिए थोड़ा सा आटा हम उसमें डालेंगे। अगर आटा एकदम से ऊपर आ जाता है तो it means कि तेल गर्म हो चुका है। उसके बाद इसमें पूरी डालेंगे और हल्के से इसको प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे कि पूरी फूल जाएगी। इसे पलटते हुए दोनों साइड से ब्राउन करेंगे और गर्मा गर्म और फूली हुई पूरियाँ रेडी हैं। I think आप सब भी इसी तरह की पूरियाँ खाना पसंद करते हैं। पूरियाँ अगर खस्ता हों और फूली हुई हों तो बहुत ही स्वादिष्ट लगती हैं।
You'll be, you'll be saving me. You know I'm so much stronger when you're touching me. A power I can't But I know I need one look and I surrender. You're why my heart beats from day one till forever. You'll be saving me. You'll be, you'll be saving me. Dusk has turned to dawn. The tidal waves are gone. I found.
Next step is how to make paneer at home. Market में तो आपको पनीर बहुत अच्छा मिल ही जाता है, लेकिन घर पे भी आप सेम उसी तरह का पनीर बना सकते हैं बहुत ही ईजीली। दूध लेना है, आप जितना भी पनीर बनाना चाहते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे दो लीटर के अराउंड दूध लिया है और ये दूध आपको मलाई के साथ ही लेना है। जैसे ही दूध बॉयल हो जाए तो आप गैस बंद कर देंगे। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ वाइट विनेगर, दो चम्मच डाले हैं मैंने पहले वाइट विनेगर के। बहुत ही ईजीली इससे दूध फट जाता है। एक एक चम्मच करके आप विनेगर डालते जाएं जब तक दूध फट नहीं जाता। तो मैंने यहाँ पे टोटल चार चम्मच वाइट विनेगर डाला था। उसके बाद आप देख सकते हैं कि छेना बिल्कुल अलग हो गया है और पानी अलग हो गया है। उसके बाद मलमल का यानी कि पतला सूती का कपड़ा लेंगे हम और उसमें छान लेंगे इस पनीर को। पानी इसका अलग कर लेंगे और पनीर अलग कर लेंगे। आप चाहें तो सेम इसी तरह से दही या नींबू डाल के भी पनीर बना सकते हैं। प्रोसीजर सेम रहेगा, दूध बॉयल हो जाए तो गैस बंद कर देनी है। उसके बाद डालेंगे आप दही या फिर नींबू। अब मैंने पनीर अलग कर लिया है। उसके बाद ठंडा पानी लिया है एक बोल में। पनीर बहुत ही सॉफ्ट बने उसके लिए दो तीन मिनट तक ठंडे पानी में हम इसको डाल के रखेंगे। और उसके बाद एक परात ली है मैंने, उसके ऊपर एक थाली रख दी है उल्टी करके, उस पर रखा है हमने पनीर। थाली उल्टी इसलिए की है ताकि जो पानी निकलेगा इसमें से वो सीधा परात में चला जाएगा। उसके ऊपर एक और प्लेट रखी है और उसके ऊपर मैंने रख दिया है चकला। पनीर को प्रेस करने के लिए आपको वेट देना है तो कोई भी वेट दे सकते हैं आप, चाहे तो किसी कंटेनर में पानी फिल करके वो भी उसके ऊपर रख सकते हैं। तो एक डेढ़ घंटे में आपका पनीर रेडी हो जाएगा और उसके बाद आप सारी चीज़ें हटा दें। बहुत ही सॉफ्ट और मार्केट जैसा पनीर आपके पास तैयार है। कपड़े में डालने के बाद इमीडिएटली अगर आप ठंडे पानी में नहीं डालते हैं तो आपका पनीर डेफिनेटली हार्ड ही बनेगा। और अगर आप वेट रखने के बाद भूल जाते हैं, यानी कि आप बहुत घंटों तक उसके ऊपर वेट रखे रखते हैं, तो भी उसका सारा जूस निकल जाता है और पनीर हार्ड बनता है। लेकिन अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो पनीर बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। और अगर आप इसी तरह से पनीर को एटलीस्ट वन वीक तक फ्रेश रखना चाहते हैं तो किसी कंटेनर में थोड़ा सा पानी डालें और उसमें पनीर को डाल के ढककर फ्रिज में रख दें, इससे आपका पनीर फ्रेश रहेगा। Next thing is how to boil eggs. जिस भी बर्तन में आपको एग बॉयल करने हैं उसमें थोड़ा सा पानी लेंगे और पानी इतना लेंगे कि अंडे पूरे उसमें डूब जाएं। हाई फ्लेम पे हम पानी के बॉयल होने का वेट करेंगे और जब पानी बॉयल होने लगे तो इस कंडीशन में हम फिर फ्लेम लो कर देंगे और सात से आठ मिनट तक ऐसे ही इसे बॉयल होने देंगे। अगर आप बहुत हार्ड बॉयल एग खाना चाहते हैं जिसमें कि योक का आउटर पार्ट बहुत ब्लैक हो जाता है तो उसके लिए आपको टेन टू ट्वेल्व मिनट्स लगेंगे। लेकिन medium boil egg seven to eight minutes में रेडी हो जाते हैं। और इन एग्स को लो फ्लेम पे बॉयल होते हुए सेवन टू एट मिनट्स हो चुके हैं। तो अब इनको मैं ठंडे पानी में निकाल लूँगी।
ठंडे पानी में इसलिए ताकि ये ईजीली पील हो सकें। ये वो एग्स हैं जिनको किचन के प्लेटफॉर्म पे मैंने रखा हुआ था, यानी कि ये रूम टेम्परेचर पे ही थे, फ्रिज में नहीं थे। अगर ये फ्रिज में होते इनको बॉयल होने में दो तीन मिनट और लगते। कई लोग एग्स को बॉयल करते हुए उसमें सॉल्ट डाल देते हैं ताकि वो फूटे नहीं या फिर उनका पील अच्छे से निकल जाए। लेकिन अगर आप एग्स को बॉयल करते हुए उनको कवर कर देते हैं तो ऑब्वियसली अंडे फूट जाएंगे। आप इनको कवर ना करें, ओपनली ही आप बॉयल करें तो ये बहुत अच्छे से बॉयल हो जाते हैं।
I found peace in your arms, in your arms. The shadows on the ground no longer tear me down. Nothing can do me harm, do me harm.
Last tip is how to set curd in winters. Summers में तो दही इजीली सेट हो जाता है, लेकिन कई लोग कहते हैं कि विंटर्स में दही सेट नहीं हो पाता है, तो बहुत इजीली सेट हो जाता है विंटर्स में भी। आप देखिए कैसे। सबसे पहले आपने दूध को गर्म करना है, इतना गर्म करना है कि आपकी फिंगर आराम से उसमें डिप हो जाए, यानी कि वो सहन कर पाए। तो उसके बाद उसको बर्तन में डाल देंगे, जिस बर्तन में भी आपने दही सेट करना है। लेकिन उसके नीचे मैंने बेस रखा है, कोई भी टावल या कोई भी मोटा कपड़ा कुछ भी आप रख सकते हैं वार्मथ के लिए। उसके बाद मैंने हाफ टी स्पून के राउंड लिया है दही, उसको दूध में डाल के मिला देंगे अच्छे से। उसके बाद उसके ऊपर लिड रख देंगे। अब करेंगे इसको अच्छे से हम कवर, ताकि ये गर्माइश इसमें बनी रहे। सबसे पहले मैंने किचन नैपकिन लिया है, उसके बाद मैंने टाल लिए हैं दो। आप चाहें तो कोई भी ब्लैंकेट रख सकते हैं जिससे कि इसमें हीट बनी रहे और आपका दही सुबह तक बिल्कुल सेट हो जाएगा। अगर आप डे टाइम में कर्ड सेट करना चाहते हैं, बाहर धूप अच्छी निकली है, तो इसी बर्तन को आप ब्लैंकेट में कवर करके धूप में रख दें, दो घंटे में ही दही सेट हो जाएगा। काफ़ी दिनों से रिक्वेस्ट थी इस वीडियो की, डिफरेंट डिफरेंट और बहुत ही बेसिक चीज़ों के बारे में पूछा जा रहा था, तो सबको मिला के मैंने एक वीडियो बना दी है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। सो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care and stay healthy.
You know I'm so much.